हमेशा याद रखना, मनुष्य का अहंकार और मोह ही उसे बर्बाद कर देता है। इससे बढ़कर उसके जीवन में कोई शत्रु नहीं होता। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपका अपने चैनल Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए यानी कि तुला राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास और विशेष कार्यक्रम साबित होने वाला है। आज हम बात करेंगे ग्रहों के राजकुमार बुध महाराज के राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। जी हाँ दोस्तों, युवराज बुध अपनी वर्तमान अग्नि तत्वीय राशि धनु राशि को छोड़ करके अपने परम मित्र शनिदेव की साधारण वायु तत्वीय राशि makar rashi में प्रवेश कर चुके हैं। एक फरवरी 2024 की दोपहर दो बज के पचपन मिनट के आसपास और आने वाले 20 फरवरी 2024 की प्रातः तक इसी राशि में गोचर करते हुए आपको परिणाम प्रदान करेंगे। उसके पश्चात पुनः राशि परिवर्तन करके शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में राजकुमार का प्रवेश हो जाएगा। तो ऐसे में बड़े विस्तार के साथ जानने का प्रयास करेंगे कि युवराज बुध का यह गोचर आप सभी तुला राशि वालों के लिए किस प्रकार से रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस गोचर काल के दौरान आपको विशेष रूप से किन किन क्षेत्रों में सफलता की प्राप्ति होगी, तो वहीं किन किन बातों का आपको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ राजकुमार के इस गोचर काल को और ज़्यादा बेहतर और श्रेष्ठ परिणाम देने वाला बनाने के लिए कौन सा उपाय आपको करना चाहिए, इन तमाम प्रकार के प्रश्नों के उत्तर आज के इस ज्योतिष के कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। इसलिए अगर आप भी एक तुला राशि के जातक हैं तो कार्यक्रम को बिना मिस किए अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के अंदर आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, जहां से आप व्हाट्सअप करके अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक विश्लेषण करवा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, वैसे तो राजकुमार का गोचर ज़्यादा दिनों के लिए नहीं होता, यह लगभग 25 से 30 दिनों में अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं, लेकिन इतने ही कम दिनों में अपना संपूर्ण प्रभाव दे देते हैं। इसलिए जो लोग व्यापार करते हैं यानी कि व्यापारी हैं, जो लोग अपने कम्युनिकेशन स्किल्स, अपनी चतुराई, अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करके वर्क करते हैं, मीडिया के सेक्टर में, बैंकिंग के फील्ड में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में, इन सभी क्षेत्रों में, साथ ही साथ लॉटरी, सट्टा, शेयर, इन क्षेत्रों में विशेष रूप से राजकुमार बुध का ही सिक्का चलता है। इसके अलावा विद्यार्थियों के जीवन में जो कुछ भी बड़े बदलाव होते हैं वह भी कहीं ना कहीं युवराज बुध के कारण ही होता है। इसलिए इनके लिए इनके गोचर को समझना बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है, क्योंकि जब यह गोचर में बलवान होते हैं तो इन क्षेत्रों में विशेष तौर पर शुभ और श्रेष्ठ परिणाम प्रदायक साबित होते हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी तक राजकुमार बुध आपकी गोचर कुंडली में आपकी राशि से तीसरे भाव में गोचर कर रहे थे, यानी कि पराक्रम के भाव में। एक तारीख को आपके तीसरे भाव से निकलकर चतुर्थ भाव में गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। यहाँ पर चतुर्थ भाव में गोचर करते हुए पहले तो आ, सम्राट सूर्य के साथ युति बना करके बुधादित्य नामक rajyog का निर्माण करे हुए हैं। उसके अलावा यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति के साथ जो छठे यहाँ पर आपकी कुंडली के सप्तम भाव में है, चौथे दसवें केंद्र का कॉम्बिनेशन बनाए हुए हैं। तो ऐसे में बड़ी स्पष्टता और सहजता के साथ कहा जा सकता है कि राजकुमार का यह गोचर काल आप सभी तुला राशि वालों के लिए कुछ मामलों में अद्भुत परिणाम प्रदायक साबित होगा। सबसे पहले तो इस समय आपकी मानसिक स्थिति को ठीक करेंगे। जी हाँ, अगर आप लंबे समय से टेंशन, तनाव, मानसिक समस्या से छुटकारा पाने के लिए प्रयास कर रहे थे तो उससे आपको मुक्ति मिलेगी। माता की सेहत में कोई समस्या थी तो उनकी सेहत में सुधार होगा। माता के साथ आपके तालमेल बेहतर होंगे। देखा जाए तो यह समय आपकी भूमि, भवन, मकान, वाहन इनसे संबंधित भौतिक सुखों में वृद्धि कराने वाला साबित होगा। यह समय हर प्रकार से आपको आपके कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता और लाभ प्रदायक साबित होगा। जी हाँ, चतुर्थ भाव में गोचर करते हुए राजकुमार अपनी पूर्ण सप्तम दृष्टि से आपके दसम भाव कार्य क्षेत्र को दृष्टिगोचर करेंगे। फलतः आपके कार्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से राजकुमार के इस गोचर काल को हर प्रकार से प्रॉफिटेबल कहा जा सकता है। चाहे आप नौकरी करते हैं, प्राइवेट सेक्टर में करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में करते हैं, समझ जाइए इस समय आपकी बुद्धिमत्ता, आपकी चतुराई और आपके सोचने समझने, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स की प्रतिभा का विशेष रूप से लोगों के बीच प्रभाव देखने को मिलेगा। तो इस दृष्टिकोण से देखा जाए तो आपको समाज के साथ साथ कार्य क्षेत्र में भी विशेष रूप से मान सम्मान और प्रसिद्धि की प्राप्ति होने वाली है। और देखा जाए तो व्यापारियों के लिए राजकुमार का यह गोचर सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ साबित होने वाला है। जी हाँ, अगर आप एक तुला राशि के व्यापारी हैं, किसी भी प्रकार से कोई भी व्यापार करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपकी कुंडली में लग्नेश बलवान है, राजकुमार बुध बलवान है, तो समझ जाइए इनका गोचर आपके लिए हर प्रकार से प्रॉफिटेबल साबित होगा। चाहे तो आप नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या फिर पुराने व्यापार को विस्तारिता प्रदान करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अवश्य ही आपको लाभ की प्राप्ति होगी।
वहीं जो जातक लंबे समय से विदेश जाने के लिए प्रयत्नशील थे, उन्हें इस समय कोई गुड न्यूज़ की प्राप्ति हो सकती है। लॉटरी, सट्टा, शेयर इन क्षेत्रों से भी लाभ के योग बने हुए हैं। वहीं भाग्य का साथ आपको पूर्ण रूप से देखने को मिलेगा, क्योंकि भाग्य के कारक देवगुरु बृहस्पति के साथ चौथे दसवें का केंद्र का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। फलतः आप सभी तुला राशि वालों के लिए राजकुमार के इस गोचर काल को भाग्य के दृष्टिकोण से भी श्रेष्ठ और लाभदायक ही कहा जा सकता है। इस समय धार्मिक क्रियाकलाप में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपको अपने गुरुजनों का, अपने वरिष्ठ जनों का विशेष आशीर्वाद और स्नेह प्राप्त होगा। आप अपने भाग्य की मजबूती, अपने भाग्य के मजबूती की वजह से भूमि, भवन, मकान, वाहन इनसे संबंधित सुखों की प्राप्ति इस गोचर काल के दरमियान करने वाले हैं। लाभ भाव के स्वामी सूर्य के साथ युति बना करके गोचर करेंगे। फलतः आपके जीवन में लाभ के सभी रास्तों को खोलते हुए नजर आएंगे कार्य क्षेत्र से। जी हाँ, इसके अलावा देखा जाए तो यह समय आपके दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से भी काफ़ी अनुकूल और श्रेष्ठ कहा जा सकता है। आपको अपने पार्टनर का पूरा सहयोग देखने को मिलेगा। चाहे तो आप अपने पार्टनर के साथ मिलकर के कोई नया बिजनेस व्यापार शुरू करने के बारे में भी विचार कर सकते हैं। इसके लिए भी राजकुमार के इस गोचर काल को श्रेष्ठ और बेहतर परिणाम देने वाला कहा जा सकता है। कुल मिलाकर के देखा जाए तो आप सभी तुला राशि वालों के लिए युवराज बुध का यह गोचर हर प्रकार से सुख और लाभ प्रदायक साबित होगा। फिर भी इनके इस गोचर को और बेहतर बनाने के लिए ओम बूम बुधाय नमः इस मंत्र का रोजाना 108 बार 3 माला या फिर 5 माला जाप कीजिए। साथ ही साथ बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाइए, उन्हें दुर्वा अर्पित करें। आपके लिए राजकुमार का यह गोचर हर प्रकार से फायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।